banka जिला के Rajoun थाना क्षेत्र के मंझघाट डरपा पंचायत के डरपा गांव में एक प्रेमी युगल को एक बंद कमरे में ग्रामीणों द्वारा रंगे हाथ पकड़ने के बाद लंबी बहस के बीच आखिरकार परिवार के सदस्यों व ग्रामीणों ने लड़के लड़की की शादी गांव के मंदिर में कराकर ही चैन लिया। जानकारी के अनुसार प्रेमी भागलपुर जिले के चंपानगर बिसरी स्थान स्थित निवासी इंद्रदेव तांती का पुत्र राजा तांती एवं लड़की डरपा गांव की पंचू तांती की पुत्री बताई जा रही है। दोनों का प्रेम प्रसंग कई महीनों से चल रहा था, जो अब परवान चढ़ गया था। छुप छुप कर दोनों अक्सर मिला करते थे। इसी लुका छिपी के क्रम में ग्रामीणों के द्वारा एक साथ रंगे हाथ पकड़ा गए, जिसके परिणाम स्वरूप दोनों की शादी करा दी गई। दोनों की शादी ग्रामीण मीना देवी, संगीता देवी, साखो देवी, सुरेंद्र मंडल, श्यामल राम और कर्मवीर मंडल सहित समस्त ग्रामीणों की उपस्थिति में आपसी रजामंदी से हुई। मंदिर परिसर में ही गांव के पिंटू पंडित ने मंत्रोच्चार व विधि विधान के साथ शादी संपन्न कराई। banka जिला के Bounsi थाना क्षेत्र के भीका गांव में रहस्यमय स्थितियों में हुई महिला की मौत के बाद उसका पति व सास फरार हो गया। मृतका के पति अपने दोनों बच्चों को साथ भी लेता गया है। इससे महिला की मौत का मामला और भी संदिग्ध व रहस्यमय हो गया है। महिला के पिता ने उसके पति एवं ससुराल वालों पर हत्या करने का आरोप लगाया है। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। मामला Bounsi थाना क्षेत्र के भीका गांव का है, जहां पूनम देवी नामक 28 वर्षीय महिला की रहस्यमय स्थितियों में मौत हो गई है। लेकिन पुलिस के मौके पर पहुंचने के पहले ही मृतका पूनम देवी का पति राजकुमार मंडल अपने दोनों बच्चे 8 वर्षीय बेटी सुहाना और 6 वर्षीय बेटा नीलेश एवं अपनी मां जीरा देवी के साथ फरार हो गया। इस बीच मृतका के मायके से उसके पिता छोटेलाल मंडल और मां उमा देवी भी भीका गांव पहुंच गए। मृतका के माता पिता ने आरोप लगाया कि पूनम की हत्या उसके पति और ससुराल वालों ने मिलकर कर दी है। उन्होंने पुलिस के समक्ष कहा कि राजकुमार बराबर उनकी बेटी के साथ झगड़ा और मारपीट करता था। सोमवार की रात भी वह शराब पीकर घर आया था और, और पूनम के साथ उसने झगड़ा किया। छोटेलाल मंडल के मुताबिक सुबह पूनम के पति राजकुमार मंडल ने उन्हें फोन किया कि उनकी बेटी मर गई है। कहा तो यह गया कि फांसी लगाकर उसने आत्महत्या कर ली है, लेकिन जब वे घर पहुंचे तो लाश एक खाट पर पड़ी थी, जबकि राजकुमार मंडल अपने दोनों बच्चों और मां के साथ फरार हो चुका था। राजकुमार पहले दिल्ली में रहकर पान की दुकान चलाता था, लेकिन लॉकडाउन के दौरान वह वहां से वापस लौट आया था। मृतका के पिता ने कहा कि राजकुमार मंडल घर से भागने के साथ-साथ घर के सभी बक्से और पेटी तोड़कर जरूरी सामान एवं कीमती वस्तु भी अपने साथ ले गया है। इस मामले की प्राथमिकी मंगलवार दोपहर तक दर्ज नहीं की गई थी। बताया गया कि मृतका का भाई झारखंड पुलिस में कार्यरत है और वह भी यहां पहुंच रहा है। उसके आने के बाद उसी के बयान पर मामले की रिपोर्ट थाने में दर्ज की जाएगी। पुलिस ने भी इस बात की पुष्टि की है।
नहीं कहल हमार बेटी जी को माया पूनम लगे।
बताइए, ये जो गुजर गई है आपकी बेटी है, क्या था, क्या नाम था इसका? अच्छा, इसको कौन, किस पर आरोप है आपका कि मार दिया होगा?
ये हमारा बेस ओकर सासू में यारो जमैया हमर मारलो छो बाबू।
क्या नाम था जमाई का?
राजकुमार छे को नवा।
मैया बेटा में मिली के कायो बेटिया के मानुष नाही काल को। जहिया दलियो तहिया से हमर बेटिया के री दुखा दिए छिलो। हमर बेटिया लोरे से मुआ धोबे छिलो। हमें आलो चलियो दुर्गा पूजा करिया फेर का फोना बीजी करी देलो छिलो। रतिया भरी गरम न सुते छलिए। हमर बेटिया बाता न करे हो ककरो फोना नहीं लागे छो मुस्कनवा मैया। राती भरी खटपट खटपट रहे छिलियो चाले छिलो ने त बेटिया लगे आलो छिली रातलियो। हमर दस दिन से फोना बिजी कर देले ला मंझलियो बेटिया लगबे ला ना लागेल देले न ओकरो फोना बिजी कर देले के लिए के फोना ना लागेले ककरो फोना ना लागेले।
नहीं हो रहा था दस दिन से। क्या नाम है?
फोना लगबे लिए लागबे न करेले रात भर ना सुते लिए बाबू चटपटा चटपटा बेटिया खातिर रहे लिए बेटिया बता न करे। रोजे एक बेरा बेटिया बता करे लिए से बता न करे। शाम।
banka के amarpur थाना क्षेत्र के डुमरावा वार्ड संख्या एक में संदिग्ध अवस्था में दो पल्सर बाइक छोड़कर चालक फरार हो गए। ग्रामीणों से मिली जानकारी के अनुसार सोमवार की रात्रि करीब ढाई बजे दो पल्सर पर सवार चार युवक मोहल्ले से होकर बड़ी तेज गति से गुजर रहे थे। जब बाइक को रोकने का इशारा किया तो बाइक तेज रफ्तार से भागने लगा। आगे रास्ता बंद होने के कारण बाइक चालकों ने बाइक छोड़कर अंधेरे का फायदा उठाते हुए फरार हो गए। ग्रामीणों ने बताया कि लॉकडाउन में इन दिनों मोहल्ले में आए दिन बकरी एवं अन्य चीजों की चोरी हो रही है, जिस कारण मजबूरन कुछ ग्रामीण रतजगा कर रहे हैं। सोमवार की रात्रि दो अनजान बाइक चालकों को देखकर रुकने का इशारा किया, लेकिन बाइक चालक तेज गति से फरार होने लगा। ग्रामीणों ने बताया कि दोनों बाइक पर चार युवक सवार थे जो अपने अपने चेहरे को काले कपड़े से बांधे हुए थे। ग्रामीणों ने बाइक के संबंध में थाने में सूचना दी। सूचना मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर दोनों बाइकों को जब्त करते हुए थाना परिसर ले आई। थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि जब्त बाइक के मालिक का पता लगाया जा रहा है। फिलहाल बाइक को थाना परिसर में जब्त करते हुए रखा गया है।
वहाँ पे जो बड़ी का जो रास्ता है इधर ढुकने के लिए, तो वहाँ पर लड़का लोग दो ठो तीन ठो बैठा हुआ था।
हाँ।
तो वहाँ जब चला इनको हाथ दिया, भाई इधर कहाँ इधर कहाँ, तो ये इसने रफ्तार बढ़ा दिया।
हम्म।
यहाँ पे चार लोग मोबाइल पे खेल रहा था, कुछ भी लूडो कटी खेल रहा था, लूडो गटी खेल रहा था टाइम पास में। तो इसने बोला रुको भैया रुको, धड़पड़ कहाँ, इधर कहाँ भाग रहे हैं, इधर तो रास्ते नहीं है। तो इसने और बढ़ा दिया पूरा रफ्तार में, जो ये चारों पलथा मार के बैठा हुआ था। बताइए कि पूरा जंग पे चारों को चढ़ा देता।
उसके बाद कहाँ छोड़ के भागा?
उसके बाद वो जब रफ्तार किया तो इसका सामान दिखाते हुए रफ्तार किया।
किसको?
ये चारों को जो बैठा हुआ है।
अच्छा। वो वो लोग कितना लोग था?
वो चार लोग था।
अच्छा।
ये दो मोटरसाइकिल पे चार लोग हैं।
ये कहाँ पे मोटरसाइकिल कहाँ पे छोड़ के भागा?
ये मोटरसाइकिल आगे में सर, ये खेत पड़ रहा है, ये जब ये रोड जब खत्म होगा ना सर, आगे खेत पड़ रहा है, बस खेत में जाके ये फंस गया।
जी। जी।
अब हम लोग जब जुट गए दस लोग तो वो छोड़ के भाग गया।
banka एसपी अरविंद कुमार गुप्ता और एडिशनल एसपी सह एसडीपीओ मदन कुमार आनंद के निर्देश पर katoriya थाना अध्यक्ष राजेश कुमार ने katoriya देवघर मुख्य मार्ग पर छपरैया धर्मशाला के निकट सुमो बिक्टा और कार पर लदी 228 बोतल अवैध शराब जब्त किया। साथ ही पुलिस ने चार शराब तस्करों को भी गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार तस्कर मुंगेर जिले के तारापुर थाना क्षेत्र के मथुरा और भागलपुर जिला अंतर्गत सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के मिरहट्टी गांव के रहने वाले हैं। शराब की यह खेप झारखंड के देवघर से तारापुर ले जाई जा रही थी। छापेमारी दल में अवर निरीक्षक अरुण कुमार, सहायक अवर निरीक्षक विपिन प्रसाद यादव दल बल के साथ मौजूद थे। बालू माफिया, पत्थर माफिया, वन माफिया, शराब माफिया और न जाने कैसे कैसे माफिया तत्वों ने banka जिला की अर्थव्यवस्था के एक बड़े हिस्से पर अपना काला साम्राज्य कायम कर रखा है। ऐसे आर्थिक साम्राज्यवादी माफिया तत्वों के विरुद्ध समय समय पर पुलिस ने कार्रवाई भी की है। ऐसे कार्रवाइयों में कई बार माफिया तत्व और उनके क्रियाकलाप पुलिस के हत्थे भी चढ़े हैं, लेकिन फिर भी ये रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, तो इसके पीछे कुछ वजह जरूर है। वैसे पुलिस की ऐसी ही एक कार्रवाई में सोमवार की रात banka जिले के सुइया थाना अंतर्गत भदड़िया गांव के समीप पहाड़ियों से पत्थरों का अवैध खनन कर रहे माफिया तत्वों को पुलिस ने धर दबोचा। गुप्त सूचना पर Belhar पुलिस अनुमंडल के एसडीपीओ एम के आनंद के नेतृत्व में की गई कार्रवाई में पत्थर उत्खनन एवं लदाई करते रंगे हाथ आधे दर्जन लोग गिरफ्तार किए गए। पुलिस ने मौके पर से दो ट्रक, एक जेसीबी तथा एक बाइक के साथ बड़े पैमाने पर उत्खनन किए जा चुके पत्थर भी बरामद किए। बताया गया कि मौके पर मौजूद बाइक सवार अवैध उत्खनन के इस आयोजन का मुख्य सूत्रधार है। बाकी गिरफ्तार लोगों में ट्रक और जेसीबी चालक एवं खलासी शामिल है। बताया यह भी गया कि इस तरह के अवैध पत्थर उत्खनन के कारोबार में कई स्थानीय लोगों का भी हाथ है। चर्चा है कि सोमवार की रात भी मौकाए वारदात पर मौजूद इस कारोबार का एक प्रमुख किरदार katoriya के आसपास के गांव का ही रहने वाला है। banka जिला के कई प्रखंड में कोरोना का विस्फोट हुआ है। बड़ी तेजी से कोरोना संक्रमण बढ़ रहा है। ऐसे में आम लोग सावधानी करने के बजाय खुलेआम सोशल डिस्टेंस की धज्जियां उड़ाने से बाज नहीं आ रहे हैं। ऐसा ही नजारा banka जिला के amarpur शहर में देखने को मिला, जहां बिस्कोमान खाद गोदाम पर खाद लेने के लिए ग्राहकों की भीड़ उमड़ पड़ी। ग्राहक खुलेआम सोशल डिस्टेंस का उल्लंघन कर रहे हैं, इन्हें रोकने या टोकने वाला कोई नहीं है। बताते चले, amarpur बाजार में विगत एक माह के अंदर दर्जनों मौतें हो चुकी हैं। एक ही घर से सगे तीन भाइयों की भी मौत हो चुकी है। थाना में पदस्थापित दरोगा की मौत, इनकी पत्नी की मौत के बाद दर्जनों पुलिसकर्मी कोरोना की चपेट में आ गए हैं। शहर के कई मोहल्लों को सील कर दिया गया है, लेकिन आम लोग अभी भी बीमारी से बचने के लिए जागरूक नहीं हैं। सरकार के द्वारा 16 अगस्त तक लॉकडाउन लगाया गया है। इस दौरान समय सीमा के अंदर आवश्यक वस्तुओं की दुकानें खोलने का निर्देश दिया गया है, लेकिन शहर में सभी दुकानदार जिला पदाधिकारी के निर्देशों की धज्जियां उड़ाते हुए अपनी अपनी दुकानें खोल रहे हैं, जिसके कारण खरीदारी के लिए ग्राहकों की भीड़ उमड़ रही है। इस दौरान अधिकतर ग्राहक बिना मास्क लगाए खरीदारी कर रहे हैं। ऐसे में आने वाला समय बड़ा ही भयावह होने से इनकार नहीं किया जा सकता है।